हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, चित्रकला में जो आपको प्रश्न बताए थे वही सब प्रश्न आपके पेपर में आए हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे 830 EU मॉडल है, इसका सभी यहाँ पे हल देखते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए देखें, यहाँ पे आपको पहले आलेखन कला का सभी प्रश्न को देखते हैं। तो आपका पहला प्रश्न है कि वर्ण का अर्थ क्या है। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए कला में वर्ण का अर्थ जो होता है रंग होता है, तो इसका सही जवाब आपका क्या होगा, सी होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला सवाल है कि ओस्टवाल्ड संबंधित है, तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब क्या होगा, डी, रंगों से। ठीक है, आपका अगला सवाल है लाल और हरा रंग है, यानी कि लाल और हरा कैसा रंग है, तो इसका सही जवाब होगा डी, यानी कि एक दूसरे के क्या है, ये विरोधी रंग है। ठीक है, आपका अगला सवाल है भारत का राष्ट्रीय ध्वज है। ठीक है, तो भारत का राष्ट्रीय ध्वज आप देखे होंगे फ्रेंड्स, तो उसमें क्या होता है, बहुवर्णी रंग है ना, तीन रंग को प्रयोग किया गया है, इसलिए बहुवर्णी रंग है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एक चित्र के लिए सबसे महत्वपूर्ण घटक क्या होता है, इस प्रश्न का सही जवाब होगा सी। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि इनमें से कौन सा शीत रंग है, तो फ्रेंड्स ये प्रश्न तो कई बार करवाए थे। ठीक है, तो इसका सही जवाब होगा बी, हरित या हरा। आपके सामने अगला नंबर का सातवां नंबर का सवाल है कि मुख्य रंग कितने होते हैं, तो फ्रेंड्स आपको बताए थे कि मुख्य रंग या प्राथमिक रंग कितने होते हैं, तीन, तो इसका सही जवाब आपका होगा ए। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि तटस्थ रंग कौन सा है, तो फ्रेंड्स आपको बताया था कि काला और सफ़ेद क्या होता है कि तटस्थ रंग होते हैं, तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा डी। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन लया, लयात्मक रेखा होती है, तो फ्रेंड्स लयात्मक रेखा क्या होती है, तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ए, यानी सरल रेखा क्या होती है, एक लयात्मक रेखा होती है। चलिए अगला सवाल को देखते हैं। आपका दसवां नंबर का सवाल है कि कौन सी रंगों का माध्यम पारदर्शी होता है, तो फ्रेंड्स ये प्रश्न आपको करवाया था, यदि वीडियो देखे होंगे तो आप देखे होंगे। तो कौन सी रंगों का माध्यम जो होता है पारदर्शी होता है, तैल रंग का, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी। आपका अगला सवाल है सफ़ेद रंग का, सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा होता है फ्रेंड्स, सफ़ेद का विरोधी रंग काला होता है, तो इसका सही जवाब होगा ए, सफ़ेद का विरोधी रंग कौन है फ्रेंड्स, काला है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि पीले रंग में यदि हम लाल रंग मिलाने से कौन सा रंग बनेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस प्रश्न को भी आपको बताते हैं कि जब पीले रंग में यदि आप लाल रंग बना मिलाते हैं तो कौन सा रंग बनता है आपका फ्रेंड्स, तो ये बनता है आपका नारंगी। इस प्रश्न का सही जवाब ए होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं, यह प्रश्न आपको कई बार कराए थे। इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं, तो सात होते ही होते हैं, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए होगा।
आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली है? ये भी प्रश्न आपको पूरा लिख के बताए थे। देखिए तो इसमें आपका सही जवाब होगा डी, चार बी से अधिक अधिक काली रेखा बनती है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि बनावट की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं? ये भी प्रश्न आपको कराए थे। तो बनावट की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं? तो चार प्रकार के। तो इसका सही जवाब होगा ए। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि किनारे, किनारी डिजाइन का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। जो यहाँ पे देखिए कि किनारी डिजाइन का प्रयोग कहाँ पे किया जाता है? तो फर्श के केंद्र के लिए। तो इसका सही जवाब होगा ए, ठीक है। आपका अगला प्रश्न है कि बारीक रेखा बनाने के लिए कौन से नंबर का ब्रश का प्रयोग करते हैं? इसका सही जवाब होगा आपका एक, एक नंबर का ब्रश का प्रयोग करते हैं। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है कि हरा रंग नेत्रों पर कैसा प्रभाव डालता है? ये भी प्रश्न कई बार करवाया था, तो इसका सही जवाब होगा बी, ठंडा, ठीक है। आपका सामने अगला सवाल है कि चित्र में गहरा रंग विशेषकर क्या दर्शाने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स देखिए, घनत्व, काली घटा या अंधेरा। तो चित्र में जो गहरा रंग होता है कैसा, आप अंधेरा दिखाने के लिए उसमें किया जाता है, तो इसका सही जवाब होगा सी। फ्रेंड्स आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एकांकी रंग संगति में कितने रंगों का प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स जो एकांकी रंग होता है, देखिए इसका तो सही जवाब ए होगा। देखिए फ्रेंड्स इस पर थोड़ा सा कंफ्यूजन है, आप देख लीजिएगा, तो इसका मेरे हिसाब से तो एक होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए, अब देखते हैं प्राविधिक कला के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे क्या है, पहला आपका आया था कि साधारण मापनी पर कितने प्रकार के माप दिखाए जा सकते हैं, ठीक है। इस प्रश्न का आपका सही जवाब क्या होगा, सी होगा, ठीक है। आपका अगला नंबर का सवाल है कि एक आकृति के बराबर दूसरी आकृति बनाने का अर्थ है, दूसरी आकृति का क्षेत्रफल क्या होगा कि तो पहले के क्या होगा, समान होगा, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए होगा, ठीक है फ्रेंड्स। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि स्पर्श रेखा दीर्घवृत्त में किस से स्पर्श करती है, लघु अक्ष को, दीर्घ अक्ष को, वक्र को या नाभि को। तो फ्रेंड जो स्पर्श रेखा है दीर्घवृत्त में ना क्या करती है, वक्र को स्पर्श करती है, इसलिए कि जो दीर्घवृत्त ऐसे होता है, ठीक है, तो यहाँ कहाँ पे, यहाँ पे स्पर्श कर सकती है, कहीं भी, भी ना, तो यहाँ पे वक्र के रूप में होता है, वहाँ पे स्पर्श करती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित में से ठोस में आयताकार फलक होते हैं। जो फ्रेंड्स ठोस होता है उसमें आयताकार फलक होते हैं, घन में तो घन में नहीं कह सकते फ्रेंड्स, घन में, हाँ ठीक है। देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, ए होगा, घन में, ठीक है। तो ठोस क्या है आपका, एक घन है, तो इसमें आपका एक आयत के आकार का कह सकते हैं, ठीक है, आयत के आकार का। इस प्रश्न का सही जवाब ए होगा।
आपका पांचवा नंबर का सवाल है कि एक वर्गाकार प्रिज्म में कितने आयताकार फलक होते हैं? जो वर्गाकार प्रिज्म होता है फ्रेंड्स उसमें कितने आयताकार फलक होते हैं? तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कितने होते हैं, तो इसका सही जवाब होगा आपका सी होगा। ठीक है, कितने होते हैं फ्रेंड्स? तो सी होगा इस प्रश्न का। चलिए अगले नंबर का सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, संपूरक कोण किसे कहते हैं? आपको पूरा ये सवाल बताए थे, संपूरक संपूर्ण पूछता है या कोटिपूरक कहता है तो बताए थे। संपूरक कोण कितने अंश का होता है? सी 180 अंश का होता है। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि वर्ग का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है? तो वर्ग का प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है, तो इसका सही जवाब ए था। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होती है? कितने सेंटीमीटर? तो सौ सेंटीमीटर होता है, आपको पता है, प्रश्न भी करवाए थे। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि वृत्त का आकार कैसा होता है? तो वृत्त का आकार कैसा होता है? गोला होता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए, एक रिंग के आकार का होता है, तो इसका सही जवाब ए होगा। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है दसवां, एक समचतुर्भुज में कितनी भुजाएं होती है? तो समचतुर्भुज होता है या चतुर्भुज होता है, उसमें कितनी भुजाएं होती है? चार होती है, तो इसका सही जवाब होगा ए। आपके सामने अगला नंबर का है कि घन का प्रत्येक फलक किस आकार का होता है? ठीक है, तो जब घन है तो उसमें प्रत्येक फलक किस आकार का होता है? वर्ग के आकार का होता है, तो इसका सही जवाब होगा बी। ठीक है, देखिए आपके सामने बारहवां नंबर का सवाल है कि एक घन में कितने फलक होते हैं फ्रेंड्स? तो एक घन जो होता है उसमें कितने फलक होते हैं? तो छह फलक होते हैं, तो इसका सही जवाब होगा सी। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एक साधारण पैमाने पर अधिकांश कितने प्रकार की माप अंकित कर सकते हैं? ठीक है, देखिए फ्रेंड्स जो एक साधारण पैमाना होता है उस पर कितने प्रकार की माप अंकित कर सकते हैं? तो दो प्रकार की, तो इसका सही जवाब होगा आपका ए। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। चौदहवां नंबर का सवाल है कि दो वृत्तों के क्षेत्रफल में अंतर के बराबर एक वृत्त बनाने के लिए कौन से त्रिभुज का उपयोग किया जाता है? तो उसमें कौन सा प्रयोग किया जाता है? समबाहु त्रिभुज का प्रयोग किया जाता है। तो चौदहवां के कौन सा सही होगा? ए होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अधिक कोण है? तो फ्रेंड्स अधिक कोण आपको पता होगा नब्बे अंश से बड़ा होता है, लेकिन एक सौ अस्सी अंश से कम होगा तो उसे बोलेंगे अधिक कोण। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ए। आपके सामने अगला नंबर का है कि 180 अंश के कोण को क्या कहते हैं? सरल कोण या ऋजुरेखीय कोण कहते हैं। इसका सही जवाब होगा आपका ए। आपके सामने सत्रहवां नंबर है कि एक डेसीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? ये भी सवाल आपको कराए थे, तो इसका सही जवाब होगा ए, दस सेंटीमीटर। अगला सवाल है कि एक आयताकार कमरे में कितने ऊर्ध्वाधर फलक होते हैं? तो जो एक आयताकार कमरा होता है उसमें कितने ऊर्ध्वाधर होते हैं? चार होते हैं, तो इसका सही जवाब होगा बी। आपके सामने और उन्नीस नंबर का सवाल है, यदि बेलन का एक सिरा वृत्ताकार है दूसरा सिरा होगा। ठीक है, एक बेलन है तो बेलन तो आप पता होगा ना फ्रेंड्स ऐसे होता है, एक सिरा वृत्ताकार है और दूसरा सिरा भी वृत्ताकार होता है, तो इसका सही जवाब होगा डी।
बीसवां नंबर का है कि निम्नलिखित में से कौन सा आकार त्रिभुज के आकार का है? तीनों भुजाओं से घिरी हुई आकृति क्या कहलाती है? त्रिभुज। तो इसका सही जवाब होगा ए। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, आपको ये सभी प्रश्न बताए थे कि ऐसा ही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आएगा। अपनी ड्राइंग शीट पर 20 सेंटीमीटर 25 सेंटीमीटर का आयत बनाइए जिसमें निम्नलिखित में से किसी एक दृश्य चित्र बनाना था। मानव आकृति के साथ बनाइए तथा इसे जल रंगों या पेस्टल रंगों को पूर्ण कीजिए। ठीक है, इसमें खेत में कार्य करती दो स्त्रियां, मंदिर परिसर, सूर्योदय के समय समय का ग्रामीण दृश्य, आपको यही सभी बनाना था। आपके स, आपके पास ये पेपर होगा फ्रेंड्स, आप इन प्रश्नों को जरूर देख लीजिएगा। जितना आपको कराना था हमने करा दिया। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।